हालो स्टूडेंट्स आज हम जनेरेशन ट्रांस्मिशन एंड दिस्टिभूशन सबजेक्ट का 'll visit करेंगे सब स्टेशन आपका विजीट है तो हम आप सबस्टेशन को विसीट करते हैं तो चले देखते हैं कि क्या क्या component लगे रहते हैं यह जो सबस्टेशन है 33 x 11 kv का सबस्टेशन है तो आप इसमें देख सकते हैं इनकमिंग क्या होगा इनकमिंग जो है 33 kv आएगा और आउटकोइंग क्या होगा आउट्पूट हमें क्या मिलेगा 11 kv तो किसी भी सबस्टेशन में लाइटिंग अरेश्टर एक पहला component होता है लेकिन यहां पर लाइटिंग अरेश्टर नहीं लगाया गया है लाइटिंग यहां इसे प्रोटेक्शन के परपस से सबस्टे लगाया जाता है लाइटिंग के प्रोटेक्शन गलिए जो क्या करता है अगर हाई वोल्टेश को वो क्या कर देता है ग्राउंड कर देता है तो यहां पर इनकमिंग का रहा है आपका 33 kilow all sagt lub М"; अरेगता है उनकमिंग अरह जहां से हम क्या करते हैं? ब्रेक करने का काम करता है लेकिन isolator off-load condition में work करता है circuit breaker भी isolate करने का काम करता है लेकिन circuit breaker on-load condition में work करता है और isolator जो है वो circuit breaker on-load में काम करता है और isolator off-load में आप देख सकते हैं यह जो rod आपको दीख रहा है न वो अगर इस position में है मतलब हमारा जो circuit है वो okay है कोई फॉल्टी पार्ट नहीं है और हम इसे कैसे operate करते हैं इसे यहाँ पर एक handle दिया रहता है उसके through हम क्या करते हैं इस isolator को operate करते हैं अकर कोई fault आगया तो इस handle को operate करके हम यह जो rod दीख रहा है उसको open कर देते हैं जो part आपका faulty है वो पुरा circuit से अलग हो जाता है अब आप उसको repair कर सकते हो तो यह होता है आपका isolator यहाँ से अब हमारा supply जा रहा है 33 के भी अब यहाँ पे 33 के भी line जा रहा है 33 के भी supply मिल रहा है कि ने इसको measure करने के लिए हमने क्या लगा है एक 33 किलो वोल्ट पावर potential transformer लगा है potential transformer क्या करता है voltage को measure करता है high voltage के लिए हम क्या यूज करते है potential transformer यूज करते है तो यहाँ पे क्या लगाए गया है 33 किलो वोल्ट potential transformer जो किसमे connected रहता है आपका पैलर में connected रहता है उसके बाद आप देख सकते हो वहाग किया है यहां पे आप देखोगे यहां पर आपको a-b contr दिख रहा है a-ba 17 मिंज क्या होता है एब एक स्विच ठीक है कि यह भी क्या करता है healthy और faulty पार्ट को isolate करने का काम करता है यहां पर आप देख सकते हो clean aí फ्रीक स्विच लगे है एबी स्विच लगे हैं ये भी क्या काम करेगा healthy और faulty पार्ट को क्या करता है isolate करता है clear तो यहाँ पर हमने air brake स्विच लगा है आप देख सकते हैं किस टाइब का दिखता है air brake स्विच उसके बाद हमने यहाँ पर क्या यूज किया है यहाँ पर हमने यूज किया है यहाँ पर क्या लगा है circuit breaker लगा है यहाँ आप देख रहे हैं वह क्या है circuit breaker है 33 kv vacuum circuit breaker VCB that is vacuum circuit breaker high voltage के लिए हम SF6 circuit breaker यूज करते हैं यहाँ पर हमने vacuum circuit breaker यूज किया है अब देखिए यह किसे है यहाँ पर आपका यह जो दीख रहे है ना सामने वह क्या है 33 kv city unit मतलब क्या है करेंट transformer करेंट को measure करेंगा for example अगर करेंट transformer का rating है कि 1000 oblique 1 ampere 1000 to 1 ampere means अगर incoming 1000 है तो करेंट transformer उसको क्या measure करेंगा 1 ampere अगर इस करेंट transformer से एक point किसे connected रहता है रिले से रिले क्या है आपका एक sensing device है जो fault को क्या करता है sense करता है in case अगर करेंट transformer का rating है 1000 to 1 ampere लेकिन करेंट की ता flow हो गया 1200 ampere 1200 ampere flow हो गया means जादा flow हो गया तो उस case में क्या होगा current transformer क्या हो गया हमें पता चलिए कि current तो जादा है तो इस चीज को कौन sense करेंगा relay अब relay इस चीज को sense करेंगा और signal किसको pass करेंगा circuit breaker को pass करेंगा और circuit breaker क्या हो जाता है तो इस तरह से work करता है हमारा circuit breaker relay और current transformer तो यहां पर हमने क्या यूज किया है vacuum circuit breaker आप देख सकते हैं यह आपका current transformer and this is current transformer and this is vacuum circuit breaker तो यहां पर आप देख सकते हैं circuit breaker आउन लोड कंडिशन में वर्क करेंगा जब supply अप्लाई अप्लाई सब आउन रहेगा तब वर्क करेंगा circuit breaker और आइसुलेटर किस कंडिशन में काम करता है no load condition में काम करता है यहां पर देख सकते हैं एक insulator लगा है यहां पर हमने एक इनसुलेटर लगाया है उसके पादर आप देख सकते हैं यहां पर एक power transformer लगा आ गया है power transformer क्या काम करेगा transformer voltage की level को up & down करता है तो हहां पर 33 li-e loop आउटपुट 11 KV, आप देख सकते हैं, 5 MVA इसका रेटिंग है, आउटपुट हमें क्या देगा 11 KV, पर कोस रिले आप देख सकते हो यहाँ पर, हमने अल्रेडे स्टडी किया है, त्योरी क्लासेस में, तो देख सकते हो, आप चले इसे सामने से देखते हैं, आपको दिख रह हैं, वहाँ पर incoming आता है, that is 33 KV, और उसके सामने जो small bushings लगे है, 3, वो हमें क्या देंगे, output देंगे, that is 11 KV, clear, तो हमें output क्या मिल रहा है, आप 11 KV, आपने दिया था 33, और small bushings में, हमें voltage step down होके, 11 KV मिलेगा, आप देख सकते हैं, आप 11 KV, लाइटनिंग अरेस्टर ल लाइटनिंग अरेस्टर, ठीक है, लाइटनिग अरेस्टर है यह, देख सकते हैं आप इसको, उसके बाद जो है, उसके बाद हमने फिर से क्या लगाए है, यहाँ पे, 11 KV में वैक्यूम सर्किट प्रेकर, यहाँ पे हमने फिर से सर्किट प्रेकर लगाया है, तो दू- circuit breaker के हुए? देखे वो जो circuit breaker था, तो भी डाइन के लिए के लिए है, 11KV circuit breaker के लिए है 11KV लिए है 11KBS मॏम्दिन के लिए है methods यहां पर ख़िक सकते हैं 11 KBS हमने करेंंopard Français क्या है कि आइस Или al понад की अरेंजमेंट है ठीक है आप देख सकते हैं यहां पर CT unit this is CT unit and this is isolator unit and air brake switch unit देख सकते हैं आप यहां पर इसके बादी जो supply जा रहा है 11 kv बस पार अब फिर से हमने यहां पर 11 kv potential transformer use किया है ताकि हम voltage को measure कर सके कि 11 kv 11 kv voltage हमें मिल रहा है कि इसको हम मेजर कर सकें इसलिए हमने क्या लगा है यहां पर 11 kv potential transformer लगाया है अब देखें यहां पर फिर से आपका क्या है फीडर अब पावर transformer से जब step down हो गया हमारा voltage 11 kv उसके बाद क्या होता है यह बहुत सारे फीडर्स में supply किया जाता है बहुत सारे फीडर्स में इसे supply किया जाता है अलग अलग फीडर्स से अलग अलग location को हम क्या देते हैं सप्लाई देते हैं तो आप देख सकते हो यहां पर 11 kv जो आपका फिर से हमने सर्किट रेकर यूज किया है यहां पर फीडर्स में इस अप्लाई जाता है महां से अलग अलग location में हमें आसे supply देते हैं यहां पर आप देख सकते हो यह जो आपको देख रहा है वो कहा है distribution transform pole mountain roadside supply जाएगा वो कितना है 11 kv 11 kv है वो इस pole mountain में जो power distribution transformer लगा रहता है उसमें जाता है 11 kv और यह 11 kv है वो step down होता है 400 volt में अगर आप किसी भी दो phase के बीच में voltage देख होते हैं तो 400 volt मिलता है और एक phase और एक ट्यूटर के बीच में अगर आप voltage देख होगे तो कितना मिलेगा आपको 230 volt फिर यहां से जो आपको घरों में जो supply जाता है one phase and one neutral यहां से हम supply कर देते हैं तो रोट साइड आप देखोगे तो वहां पर आपको क्या मिलेगा 11 kv जहां पर आपको पूर मोंटें ट्रास्वर्मर्मर आप देखोगे वहां पर उस 11 kv को तो 30 volt में 400 volt में convert किया जाता है तो यह था आपका एक विजिट था सब्स्टेशन का 33 by 11 kv जहां पर इते सरे कंपोनेंट लगे हैं एक विप्मेंट लगें लाइटणिंग एस्टर फर लाइट्निंग परपर्फ जो हाइड वोल्टीज को GROUND कर देता है सरकीट प्रिकर जो आन्लोट कंडिशन में वर्क करता है आइसोलेटर जो आफ लोड कंडिशन में वर्क करता है क्लियर पावर ट्रांस्वर्मार जो वोल्टेज की लेवल को चेंज करता है थैंक्यों सो मच